नमस्कार दोस्तों, इस ऑनलाइन युग में ना ही कोई इंसान सामान के लिए दुकानों पर डिपेंड है और ना ही कोई खाने की चीज़ों के लिए किसी रेस्टोरेंट या होटल पर, क्योंकि ये सभी चीज़ें आज अलग अलग कंपनियों द्वारा ऑनलाइन उपलब्ध करा दी गई हैं, जिसके कारण मात्र ऑनलाइन ऐपों पर ऑर्डर देना रहता है और कुछ ही समय में आपके खाने का ऑर्डर और कुछ ही दिनों में आपके सामान का ऑर्डर आपके नज़रों के सामने आपके घर पर पहुंच जाता है, जिसे पहुंचाने का काम करता है dilivery boy. इसलिए हर ऑनलाइन कंपनी के लिए dilivery boy एक अहम कड़ी होती है, क्योंकि यही कस्टमर और कंपनी के बीच की दूरियों को दूर कर कस्टमर का ऑर्डर सही समय पर उसके घर पर पहुंचाता है। इसलिए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि एक dilivery boy कितना कमा लेता है और इनकी कमाई का पैटर्न क्या होता है। साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि अगर आप dilivery boy बनना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा। amazon, flipkart, Meesho, swiggy, zomato जैसे कई कंपनी हैं जिन्हें कस्टमर को ऑनलाइन सर्विस देने के लिए dilivery boy की आवश्यकता होती है। लेकिन इतना तो आप सभी जानते हैं कि खाने के ऑर्डर और सामान के ऑर्डर में अंतर होता है, क्योंकि खाने के ऑर्डर की डिलीवरी कस्टमर को उसी दिन चाहिए, जबकि सामान के ऑर्डर की डिलीवरी में कस्टमर को कई दिनों का इंतजार करना पड़ता है। इसलिए onlinefood service company में काम करने वाले dilivery boy की सैलरी onlineshopping कंपनी में काम करने वाले dilivery boy से अलग होती है। इसीलिए सबसे पहले onlinefood service देने वाली कंपनी जैसे zomato, swiggy, Uber Eats के dilivery boy के सैलरी की बात करें तो इन्हें पर ऑर्डर के हिसाब से पैसे मिलता है और ये पैसे dilivery boy द्वारा कलेक्ट किए गए पॉइंट पर मिलता है। जब कोई dilivery boy किसी कस्टमर के ऑर्डर को कंपनी के गोदाम से पिकअप करता है तो उसे पिकअप पर एक पॉइंट और जब उसे कस्टमर तक डिलीवर कर देता है तब उसे ड्रॉप का भी एक पॉइंट मिलता है, यानी कि हर एक ऑर्डर पर 2 पॉइंट मिलता है। हर एक पॉइंट पर dilivery boy को एवरेज 15 से 20 रुपए मिलता है। इस तरह एक ऑर्डर के कस्टमर तक डिलीवर होने पर dilivery boy को 30 से 40 रुपए मिलते हैं। इस हिसाब से अगर dilivery boy एक दिन में 15 से 20 ऑर्डर की डिलीवरी कर देता है तो वह दिन का 600 से 800 रुपए और महीने का 20 से 25 हजार आसानी से कमा सकता है। कुछ सालों का जब एक्सपीरियंस हो जाता है तो एक dilivery boy इससे भी कई ज़्यादा ऑर्डर डिलीवर कर देता है और महीने का 30,000 से भी ज़्यादा कमा लेता है। साथ ही साथ आपको बता दें, हर dilivery boy को एक पर्टिकुलर एरिया दिया जाता है जिसके अंडर में उसे हर ऑर्डर की डिलीवरी को संभालना रहता है। लेकिन आपको बता दें, अगर dilivery boy अधिक दूरी में ऑर्डर को डिलीवर करता है तो उसे एक्स्ट्रा चार्ज मिलता है, यानी ऑर्डर की डिलीवरी जितना दूर होगी dilivery boy की कमाई उतना ही ज़्यादा होगी। इतना ही नहीं, बारिश के दिनों में भी ऑर्डर की डिलीवरी करने के लिए dilivery boy को ज़्यादा पैसे दिए जाते हैं, जिसे इंसेंटिव कहते हैं। इस तरीके से अगर आप onlinefood service देने वाली कंपनी जैसे zomato, swiggy में एक dilivery boy के तौर पर काम करते हैं तो रोज की कमाई को जोड़कर देखें तो महीने के 20 से 25 हज़ार या फिर इससे भी ज़्यादा की आराम से कमाई हो जाती है। अब amazon, flipkart, मीजो, मिंत्रा जैसे कंपनी जो कि कस्टमर को onlineshopping की फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है, इनकी बात करें तो अगर आप इन कंपनियों में dilivery boy बनते हैं तो इसमें भी आपको पर ऑर्डर चार्ज के हिसाब से पैसे दिए जाते हैं। बस अंतर इतना है कि इसमें पर ऑर्डर पर दिया गया पैसा थोड़ा कम होता है। दरअसल खाने के ऑर्डर को ले जाने में और किसी सामान का पार्सल ले जाने में काफ़ी अंतर होता है, इसलिए onlineshopping सर्विस देने वाली कंपनियों के dilivery boy एक ही बार में कई पार्सल की डिलीवरी कर देते हैं, इसलिए इनका पर ऑर्डर चार्ज थोड़ा कम रहता है। लेकिन इनके ऑर्डरों की संख्या ज़्यादा होने के कारण ही इनकी भी 25,000 से ज़्यादा की महीने की कमाई हो जाती है। अब zomato, swiggy या flipkart, amazon इन सभी कंपनियों में एक और भी सैलरी का कॉमन पैटर्न होता है जो कि है मंथली फिक्स सैलरी। इसमें dilivery boy को कंपनी द्वारा जितने ऑर्डर दिन के दिए जाते हैं उतने ऑर्डर की डिलीवरी करनी रहती है, यानी कि ऑर्डरों की संख्या ज़्यादा भी हो सकती है और कम भी। इतना तो आप समझ ही गए होंगे कि dilivery boy की कमाई के दोनों पैटर्न में एक नुकसान है तो एक फ़ायदा। अगर dilivery boy पर ऑर्डर पर चार्ज लेता है तो उसे फ़ायदा ये है कि एक दिन में जितना ज़्यादा ऑर्डर की डिलीवरी करेगा उसे उतना ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। लेकिन नुकसान ये है कि कभी कभार ऑर्डरों की संख्या काफ़ी कम होती है, जिससे उस दिन ज़्यादा कमाई नहीं हो पाती। अब अगर dilivery boy मंथ के हिसाब से फिक्स पेमेंट लेता है तो उसे फ़ायदा ये है कि कभी कभार ऑर्डरों की संख्या कम होती है, लेकिन इससे उसकी सैलरी पर कोई असर नहीं होता और काम भी जल्दी हो जाता है। लेकिन नुकसान ये है कि अगर किसी दिन पार्सलों की संख्या ज़्यादा हो तो इससे उसकी सैलरी में किसी भी प्रकार की बढ़ोतरी नहीं होती, क्योंकि ज़्यादा पार्सलों की डिलीवरी करने पर भी dilivery boy को कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं दिए जाते हैं। इस तरीके से आप अपनी इच्छा अनुसार सैलरी का कोई भी ऑप्शन पसंद करके dilivery boy की job कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अभी तक आपको जो भी सैलरी के बारे में बताया गया है वो एक एवरेज डेटा है, क्योंकि dilivery boy की सैलरी में अलग अलग राज्यों में अलग अलग शहरों में अंतर देखने को मिलता है। इसीलिए बेटर यही रहता है कि अगर आपको कोई dilivery boy खाली दिखे तो आप उससे वहां की इनकम के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये तो बात हो गई dilivery boy की इनकम की। अब अगर dilivery boy की job पाने की प्रोसेस को समझे तो इसके लिए अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको उस कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट का सहारा लेना होगा, या फिर आप naukri.com जैसी वेबसाइट का सहारा भी ले सकते हैं। इस वेबसाइट पर जाकर आप flipkart, amazon, swiggy, Myntra जैसे कई कंपनियों में dilivery boy की job के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इन कंपनियों को हमेशा ही dilivery boy की कमी रहती है, इसीलिए dilivery boy की मांग ज़्यादा होने से लोग ऑनलाइन से ज़्यादा ऑफलाइन अप्लाई करना ही पसंद करते हैं, क्योंकि इससे job जल्दी मिल जाती है। इन कंपनियों ने जगह जगह पर अपने ऑफिस खोल रखे हैं, जहां पर उस ऑफिस का कोई एक मैनेजर रहता है जिसके पास जाकर dilivery boy की job के लिए आप बात कर सकते हैं। ऑफिस का पता लगाने के लिए आप किसी भी dilivery boy का सहारा ले सकते हैं।
क्योंकि आज तो जगह जगह कोई ना कोई dilivery boy दिख ही जाता है। जब भी आप job की तलाश में उस ऑफिस में जाए तो दो मेजर चीज़ों का हमेशा ध्यान रखें। पहला, आपकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज़्यादा की होनी चाहिए। दूसरा, आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। भले ही आपके पास बाइक ना हो पर ड्राइविंग लाइसेंस और आपको टू व्हीलर चलाना आना चाहिए, ताकि कंपनी में कभी भी कोई अर्जेंट ऑर्डर आए तो आप किसी भी दूसरे dilivery boy के बाइक से पार्सल को कस्टमर तक सही समय पर पहुंचा सके। वैसे अगर आपको साइकिल से भी डिलीवरी करना है तो आप zomato, swiggy जैसे कंपनी में dilivery boy की job कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने आपको एक dilivery boy की कमाई से लेकर job पाने के प्रोसेस तक पूरी जानकारी दे दी है। इतना तो आप जान ही रहे हैं कि आज ऑनलाइन फील्ड कितना आगे बढ़ रहा है, हर काम घर बैठे ही हो जा रहा है। इसलिए ये onlineshopping और फूड सर्विस देने वाली कंपनियां सभी तेजी से ग्रो कर रही हैं। तो अगर आप एक युवा हैं तो बिना किसी तनाव और प्रेशर के इन कंपनियों में dilivery boy की job करके अच्छा खासा कमा सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और भी ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने का नेक काम भी कर लें। हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।